कि नमस्का दोस्तों एक वत में से आपका स्वाल करती हूं ओके क्रेजिट में और आज एक और चस्प आइडिया लेकर आई हूं आपके लिए बिजनस का लेकिन उससे पहले आप हमारे चानल को सब्सक्राइब कीचे वीडियो पसंद आए तो लाइक कीचे साथ ही साथ बैल आ Orange में प्रॉफट कमा सकते हैं मैं बात कर रहे हूं फलों के बिसनस के बिजिया लुक्त करते हैं तो आप करते हैं अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं साथी साथ दिंदुभनी राध चुगनी आप तरक्की कर सकते हैं और कुछ के लिए रहा है जैसे कि आपको अपने जिससे आप अपने बिजनेस को और जादा आगे बढ़ा सकते हैं और बिजनेस अगर आप फ्रूट का या करने का सोच रहे हैं तो यह टिप्स तरह थ्यांत से सुनें फ्रूट का बिजनेस करने के लिए कोई जिगरी की आवशकता नहीं होगी और ना ही कोई बड़ी पूजी की ऐसा नहीं है कि इस बिजनेस को केवल पड़े लिखे लोग ही कर सकते हैं या जिनके पास अधिक पैसा है वो कर सकते हैं यह कैसा बिजनेस है जिसे कम पड़े लिख फलों के थोक वेपार के लिए आवश्यक चीज़ें जगा फलों का थोक में वेपार करने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आप जिस जगा इस वेपार को करना चाहते हैं वो जगा फलमंडी, सबजी मंडी जैसी जगाँ के पास जिससे छोटे दुकांदार या जिने थोक में फल खरीदना है वो आपके परमारेंट गराहक बन सकें क्योंकि जो छोटे दुकांदार है या जिने ज़्यादा फल खरीदना होता है वो फलमंडी से ही फल लेते हैं वहीं फल मंडी के आसपास ही अपने लिए गुदाम की विवस्था करें जहां फलों का स्टॉक रखा जा सके या बचा हुआ माल एकत्रित किया जा सके फल के गपार में बहुत जादा लोग की आविशक्ता नहीं पड़ती है ये काम आप दो लोगों में भी कर सकते हैं दो लोग मिलकर कांटे पर फल का नातों फल को पाक करके ग्रहक के हवाले करना और हिसाब किताब करना इसके अलावा और भी छोटे-मोटे काम मिलजूल कर कर स इसे में ये आवश्यक है कि व्यपार करने वाले व्यपारी के पास अच्छी गुनवत्ता वाले फल होने चाहिए आम तोर पर बड़े किसानों के द्वारा फल मंडी में फल क्या पूर्ती की जाती है इसके अलावा बहुत से ऐसे भी फल हैं जो हमारे देश में परयापत मा पारी होते हैं सबजी मंडी की तरह फलों की मंडी भी होती है थोक बाजार से खरीदे गए माल को रीटेल में किस भाव में बेचना है वहां यहां के थोक व्यपारी ही बता देते हैं इसके बाब जो शेहर के अलग-लग इलाकों में फलों के रेट होते हैं फलों के रेट उस से शंपर्क साथनय हो और वहिंगिमनाना होगा कि वह आपकी साथ बिजनस April के लिए आपको पिराय कि अच्छा खासा देना होगा क्योंकि जगा गोदाम के अनुसार ही होगी एक बार जगा में इंवेस्ट करने के बाद आपको फलों को खरीदने के लिए खर्च करना होगा फलों पर एक लाख से देड़ लाख इसलिए जरूरी है कि इसका ठीक तरीके से रख रखाप किया जाए अन्य था थोड़ी सी लापरवाही के कारण बड़ा नुकसान हो सकता है साथ ही इस पर भी ध्यान देने की जरूरत है कि फल जादा बासी ना हो दिखने में ताजा और साफ दिखें जिससे ग्राहक संतुष्ट होकर आसानी से खरीद सके सरकारि सहायता ने वैपार की तरह साथ के लिए और लगू को बढ़ावा देने के दो सबसीडी और लोन की सहायता दी चाती है लों प्रॉप्त करने के लिए वैपार का र्रेजिस्ट्रेशन कराने की उपरांध आधार कार्ट समेंट अन्य जरूरी दस्तावेज लगाकर पोटल पर ओनलाइन लोन के लिए आवेदन कर सकते हैं तो देखा आपने कि आप फ़लों का बिजनस कितनी कम लागत में शुरू कर सकते हैं और इससे अच्छा खासा मुनाफ़ा कमा सकते हैं ऐसे और भी वीजियोस आपके सामने लाते रहेंगे लेकिन आप हमारे साथ यूँ ही बने रहें और देते रहें अपना सहयोग भारत को आत्मनेर पर बनाने में ओकी क्रेडिट बिजनस ओकी है